विक्रम शिला IES कोचिंग इस्टूट 14 विगा रिशी के इस भारतिय सम्मिधान राज व्यवस्ता कर रहे थे उसमें हम सम्मिधान के भाग 6 में ठीक है एक्जडिव राजजेपाल यानि का राजज्यपाल के बारे में कर रहे थे राजज्यपाल की मैंने आपको कारेपाली का शक्ति बता दी अब आगे की शक्तियां बता रहा हैं तो राज्यपाल की विधाई शक्ति Let's Lady Power of the Governor राज्यपाल, राज्यविधान मंडल का एक अभिन अंग है क्यों है, क्योंकि मैंने का विधान मंडल याने Legislature is equal to, one is Governor, two is विधान सभा, three is विधान परिशद विधान परिशद के ब्रैकेट में आपने लिखना जिन राज्यों में है क्योंकि सभी राज्यों में विधान परिशद नहीं है ठीक है सत्र बुला सकता है, उसका सत्रावसान करता है, उसका क्या करता है? सत्रावसान करता है और ये आर्टिकल पढ़ना है 174, किसके साथ पढ़ना है आपने ये? 85 के साथ पढ़ना है, तो 85 में जैसे संसत का सत्र सत्रावसान और विगटन, वैसे आर्टिकल 174 में राज्ये के सम्मिधान मंदल के एक या दोनों सत्नों का समय समय पर सत्र आहूत कर सकता है यानि बुला सकता है सत्रावसान यानि सत्र की छुटी कर सकता है विधान सभा को क्या कर सकता है विधान सभा को विगटित भी कर सकता है लेकिन मैंने जो बीच में बुला आपको कि सत्रावसान कर स सकता है सत्र का सत्रावसान कर सकता है दो सत्रों के बीच में छे मां से दिक अंतर नहीं होना चाहिए सम्विधान में लिखावा इसका मतला राज्यपाल एक साल में दो सत्र बुलाने के लिए क्या है क्या है कम से कम दो सत्र उसको बुलाने पड़ेंगे और दोनों के बीच में छह मांग अंतर नहीं होना चाहिए, याने पहले सत्र की अंतिम बैठक और आगामी सत्र की पहली बैठक के बीच में किसी भी आहल में, 6 मां से दिक अंतर नहीं होना चाहिए, इस time मैंने बताए, राजज्य की विदान सभा को विगटित कर सकता है, कौन राज्यपाल राज्यपाल विधान सभा को डिजॉल्व कर सकता है या विगटित कर सकता है इसी राज्य की विधान सभा का विगटन उसके गठन के बाद कभी भी किया जा सकता है इसके लिए यह आवश्यक नहीं कि विधान सभा की कोई बैठक होई हो जरूरी नहीं कि व विधान परिशत कभी कभी विगटन नहीं होता क्यों का पर लिखावा 172 के 2 में लिखावा 172 के 2 में लिखावा 172 के 2 में लिखावा पर राजय की विधान परिशत का विगटन नहीं होगा The Lessly Consul of the State shall not be subject to dissolution but as nearly as possible one third of the members thereof shall retire as soon as many as may be on the expiration of every second year in accordance with the provision made in the behalf of the Parliament by the law याने राज्य की विदान परिशत का विगटन नहीं होगा किन्तु उसके सदस्यों में से इसा संभो निकत्तम एक तिहाई एक तिहाई सदस्य परती दूसरे वर्स के आँगे रिटायर होंगे और उनकी जिकेपर नहें भरे जाएगे यह जैसे हमने राज्य सभा में पढ़ा था वैसे हम विदान परिशत में भी पढ़ रहें ठीक है तो विदान सभा का विगटन कर सकता है किसी राज्य की विदान सभा को विगटन उसके गठन के बात कभी भी किया जा सकता है इसके लिए आवश्यक नहीं है कि विदान सभा की कोई बैठक हुई हो राज्यपाल विदान सभा में या विदान परिशद वाले राज्य में विदान मंडल के किसी सजन में एक साथ दोनों सदनों में अभी वाशन कर सकता है एड्रेस कर सकता है वहाँ पर हमने राज्ट्यपति का पढ़ा था 86 यहाँ पर हम क्या पढ़ा था हमने यहाँ पर क्या पढ़ना हमने 175 पहले यह 170 एड्रेस वाला जो है 175 है भई विदान मंडल में लंबित किसी विदेयक के संबन्द में किसी अन्य विषय पर सिग्रता से विचार के लिए किसी सदन या सदनों को संदेश बेश सकता है मैंने कहा 86 को पढ़ना 175 के साथ 86 को और 87 को पढ़ना 176 के साथ जैसे वहाँ पर 87 विशे सभी वाशन है ना विशे सभी वाशन किसको बोलते हैं अब जैसे चुना होंगे क्या होंगे नई लोगसभा बनेगी नई लोगसभा का पहला सत्र बैठेगा उस दिन का स्टेपती विशे सभी वाशन देगा क्या देगा महा महीम जो दुरपदी मुर्मूजी है वो क्या करेंगी विशे सभी वाशन स्पेशल लेटरिस बोलते हैं आर्टिकल 87 का प्रियोग करते हैं ठीक है दोनों सदनों को समवेत एक साथ एक साथ बिठा कर दोनों को अभी वाशन करेंगी वो अभी वाशन कौन लिखेगा मंतरी मंडल लिखेगा कौन लिखेगा क्याबनेट मिनिस्टर्स क्याबनेट लिखेगी उसको और उसमें सरकार के नीतियां सरकार की क्या होंगी उसमें नीतियां होंगी क्या होंगी जैसे इस बार तो अभी वाशन में उपलबदियां भी थी और नीतियां भी थी लेकिन मैंने का अधिकतर सरकार की नीतियां होंगी कि अगले वर्ष के लिए हमारी नीतियां क्या है फिर क्या करेगी महामईम रास्टेपती हर साल जो पहला सत्र बैठेगा उसमें अविवाशन करेंगी दोनों सद्रों को एक साथ समझ में आगी है उसको बोलते है विशे सभी वाशन ऐसे ही राज़पाल भी करता है जब नई विधान सभा बनती है जब नई विधान सभा का पहला सत्र बैठता है तो वहाँ पर special address अब पढ़ रहा हूं इसको में special address वाला जो है ठीक है और हर साल जब विधान सब्बा का पहला सत्र बैठेगा तो राज्यपाल अपना विशेश अभीवाशन करेगा राज्यपाल विधान सब्बा में परतेक आम चुनाओं के बाद परतेक वर्स के परतेक वर्थम सत्र के आरंब में विधान सब्बा में जिन राज्यों में विधान परिश्यद है वहाँ एक साथ सम्वेद दोनों सदनों में विशेज अभी वाशन करता है आर्टिकल 176 किसके साथ पढ़ना है 87 के साथ पढ़ना है और इससे पहले वाला जो मैंने बुला कि अभी वाशन कर सकता है विधान मंडल में लंबित किसी विधेयक के संबन में किसी अन्य विशेपर सिग्रता से विचार करने के लिए किसी सदन या दोनों सदनों को संदेश भेज सकता है वो आर्टिकल 175 है उसको 86 के साथ पढ़ना है राज्य विधान मंडल द्वारा पारित विधेयक को कानून बनने में राज्य पाल की स्विक्रती आवशेक होती है भाई मैंने बता दिया विधान सभा किसी बिल को पारित करे विधान परिशत किसी बिल को पारित करे पर है तो वह बिल जैसे ही साइन होंगे राज्यपाल के वैसे ही वो क्या बन जाएगा एक ठीक है उत्राखंड राज्य निर्माण सेनानी उत्राखंड राज्य निर्माण अंदुल्नकारी दस परसेंट पहले मेरे है चार-पान साल तक राज्यपाल भौन में अटका रहा फिर जो दामी जी है उन्होंने उसको वापस बुलाया मंगाया मतलब अब पास फिर उसमें संचोधन किये फिर उसमें क्या बैठी समीती बैठी समीति ने अपनी सस्तुति की फिर उसमें दस परसें क्या हो गया विधान सभा ने पास कर दिया लेकिन वो कानूम तब तक नहीं बनेगा जब तक उस पर महामईम राज्यपाल लेफ्टेंड जन्रल गुर्मी सिंग जी के सिंगनेचर नहीं हो जाते तब तक वैट नहीं बनता है सुझना आ गया उसके लिए बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं राज्यान दुलनकारी कई सालों से ठीक है अभी तक नहीं नहीं हुआ और आज आपकी क्या है आचार सहीता लागू हो जाएगी आचार सहीता लागू होने के बाद ये समझ लीजिए कि अगर आज साइन नहीं ह दू होएं तीन मज़े से पहले पहले फिर नमब लबायंजार करना पड़ सकता है ठीक है चली जे राज्यविधान मंडल द्वारा पारित विधेकों कानून बनने के लिए राज्यपाल की स्विखरती आवश्यक होती है राजिपाल के विदेक को पारित कर राज्यपाल के देने के लिए बाद्ध्य है क्योंकि धन विदेयक राज्यपाल के ही सिफारिश से विधान सभा में पेश किया गया है उस पर साइन करने के लिए बाद्ध्य होता है धन विदेयक को छोड़कर शेश विदेयकों पर राज्यपाल अपनी स्विकृति देने के लिए बाद्ध् अब ये सम्मिदान संचोधन का अधिकार इनको तो होता नहीं है कि इनको विदान मंदल को नहीं होता राज्य के वो तो संसद को ही होता है तो संसद ने माना कोई सम्मिदान संचोधन विदेयक पास कर दिया क्या कर दिया तो उस पर राष्टेपती बात दिया है साइन करने के लिए 24 में सम्मिधान चंचोदन अधिनियम सन 1971 71 के द्वारा समझ में आ गया ठेक चलो जी अच्छा धन भी देहको राष्टेपती रोक मतलब विलंब कर सकता उसमे ऐसा नहीं कि तुरंद करने पड़ेंगे साइन रोक सकता है पर उसको पुनर विचार के लिए वापस नहीं भेज सकता क्या नहीं कर सकता तो मैंने कहा यहां पर भी ऐसा ही है धन विदेहक को छोड़कर सेश विदेहकों पर राज्यपाल अपनी स्विक्रती देने के लिए बात दे नहीं है और वे विदेहक को वापस कर सकता है क्या कर सकता है वही विदेहक को अपनी सिफारिशों के साथ विदान मंडल को पुना विचारार्थ वापस कर सकता है पुना विचार करने के लिए वापस कर सकता है परंतु यदि विधान वंडल विधैयक को उसी रूप में या कुछ संचोधित रूप में पुना पारिद कर देता है तो राज्येपाल उस पर अपनी स्विक्रति देने के लिए बाद्ध्य होता है ऐसा राष्ट्यपती के साथ बाद भी है संवीधान, संचोधन, विधेयक और धन विधेयक को छोड़कर राष्टे पती अन्य विधेयकों को पुनर विचार के लिए वापस भेज सकता है संचोधनों सहीत अपने संचोधन के साथ और अगर फिर लोगसभा राज्यसभा ने उसको पास कर दिया तो राश्टेपती बद्ध्य होता साइन करने के लिए ये विवस्ता दरसल क्या की गई थी चवालीस में संविधान संचोधन सन 1978 के द्वारा राश्टेपती को ये दिकार दिया गया था कि आप एक बार पुनर्विचार के लिए वादस भेज सकते हो यहां पर भी मैंने का राज्यपाल पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है क्लिर हो गया ठीक है राज़ेपाल विधान मंडल द्वारा पारित किसी विधेयक को राष्टेपती के अनुमती के लिए भी तक्छता है यदि कोई विधेयक, आप किसको ध्यान डखना किसको यदि कोई विधेयक उचे नियाईले की शक्तियों को कम करने वाला हो क्या हो उच्छी नियाले की शक्तियों को कम करने वाला हो तो उसे राज्य पाल राश्टिपती के विचार के लिए अवश्य आरक्षित करेगा क्या करेगा उच्छी नियाले की अधिकारिता अगर प्रभावित हो रही हो उच्छी ने आले कि शक्तियां कम करने वाला कोई विधेयक हो, तो राज जेपाल राज्टेपती के विचारा अर्थ क्या करा देगा, उसको आरक्षित कर देगा, सम्मिधान में इस बारे में कोई मार्क दर्शन नहीं है कि राज जेपाल किस बिर्यक को राश्टेपती के विचार के लिए आरक्षित करेगा। कोई मार्क दर्शे नहीं नहीं अब यूसीसी आया उत्राखंड में यूनिफॉर्म सिविल कोड वाला। ठीक है उसको क्या किया विधान सभा ने पास कर दिया। ने उसको क्या कर दिया। उत्राखंड पहला राजज जहांपर यूनिफॉर्म सिविल कोड, समान सिविल सहीता लागू करने वाला पहला राजजव कौन उत्राखंड, डेट यात करनी पडेगी कब लागू हुआ। यसद ना अध्यादेश जारी करने की शक्ति क्या घ्र करने की चांव भी अध्या पावर भवर्नेर्टु परम रित auster जरी करने की सकती ब्सक्राइब और बोलेगा राश्टेपतिक जरी जरी करने की सकती तो टु बंठिमर ओन्ठिम रज्डवाल युट्तरी टु वं ठी तो याद रहेगा dou新 123 राश्टेपती के अध्यादेश जारी करने की शक्ति है, 213 राज्यपाल के अध्यादेश जारी करने की शक्ति है, क्लियर हो गया, होता क्या अध्यादेश, मैंने आपको बता देता, ओर्डिनेंस एक आयुद्ध होता है, एक अध्यादेश होता है, ओर्डिनेंस फैक्टरी तरकत राज्यपाल को अद्यदेश जारी करने की शक्ति दी गई है, राज्यपाल इस शक्ति का प्रियोग उस समय करता है, जब उस राज्य के विधान सभा या उस राज्य में अगर विधान परिशद भी हो, तो विधान मंडल के दोनों सदन सत्र में नहीं होते हैं, तो अद्यदेश जारी कर सकता है, फिर बगल में हमारा जो पेटर्नल स्टेट है, उत्तर प्रदेश, वहां पर विधान सभा भी विधान परिशद भी है, तो वहां पर तीन कंडिशन होगी, विधान सभा का सत्र चल रहा है, विधान परिशद का सत्र चल रहा है, विधान सभा जब हम बोलते हैं विदानमंडल सत्र में नहीं है इसके तीन कारण होते हैं दोनों सत्र में नहीं है एक है एक नहीं है दूसरा है पहला नहीं है यह तीन कंडिशन बनती है कि विदानमंडल जब सत्र में नहीं हो और राज्यपाल को यह विश्वास हो जाए कि ऐसी परिस्तिय आप बिद्यमान है जिसके कारण सिग्र करवाई करना आवश है कि अरे भही मंतरी परिशत बताएगी मंतरी मंडल बताएगा किसको राज्यपाल को ठीक है राज्यपाल के अध्यदेश जारी करने की शक्ति अब यहां पर यह इंपॉर्टेंट हो जाता है अध्यदेश तो जारी कर सकता है राज्यपाल लेकिन कुछ मामलों में उसको राज्यपाल की पूर अन्मती से ही अध्यदेश जारी करना पड़ेगा नमबर एक जिन विश्यओं पर विधान मंडल में विधेख पेश करने के लिए राज्यपती की पूर अन्मती लेना आवश्यक है और दूसरा जिन विश्यओं से संबंदित विधेख को राज्यपाल राज्यपाल की विचार जले अरक्षित करता है यह दो चीज़ें याद करनी पड़ेंगे आपको यहां से कोशन बनाता मैं अगर मिरेको प्रेपर बनाने के लिए जाता है निम्न विश्यओं के संबंद में अध्यादेश जारी करने के लिए राज्यपाल की पूर अन्मती आवश्यक है राज्यपाल द्वारा जारी अध्यदेश का वही बल और प्रभाव फोर्स और इफेक्ट होता है जो राज्य विदान मंडल द्वारा निर्मित विदी का अंतर क्या है फिर पिर अध्यादेशी क्यों जारी नहीं करते हैं अध्यादेशी जारी करते रहो फिर एक्ट बनाने की जुरत क्या है तो भई इसका जो जीवन काल हो च्छे महीने होता है किसका अध्यादेश की जो मैक्सिमम जो आयू होगी वो कितनी होगी 6 माहा है अब मैंने कहा कि 6 माहा क्यों कि 2 सतरों के बीच में 6 माह सब इक अंतर नहीं होना चाहिए अब मैंने कहा कर विधान सबा, विधान परिषद सतर बैठ गया तो 6 सब्था के अंदर उसको क्या करना पड़ेगा? उके क्रना पड़ेगा राज जेपाल ने जो अध्यादेश जारी किया है 42 देश के अंदर उसको के करना पड़ेगा नहीं तो अध्यादेश वही पर क्या माना जाएगा समाप माना जाएगा या तो 42 दिन याद कर लो या 6 सपता याद कर लो maximum age कितनी है 6 महीने अध्यादेश कारण क्योंकि 2 सत्रों के बीच में 6 मां से दिक कंतर नहीं होता है और वैसे मैंने का 3 सत्र बैठते हैं क्या बैठते हैं माना नहीं बैठे 3 सत्र 6 महीने हो गए तो फिर महीं पर खतम हो जाएगा हो अगर क्या पहले तो दो सत्रों के बीच में छे मां से दिक अंतर नहीं होना चाहिए इसलिए अध्यादेश की आयू जो बोल रहा हूं में छे मां लेकिन अब विधान सभा का सत्र बैठ गया तो 42 दिन के अंदर अंदर उसको के करना पड़ेगा विधान परिशद विधान स समबेत होने के छे सब्ता की समाप्ती पर या इससे पूर भी विधान मंडल द्वारा उसे अस्विकार करने वाला प्रस्ताव पारित करने पर अध्यादेश समाप्त हो जाता है क्या हो जाता है किन्तु यदि विधान मंडल अध्यादेश को स्विकार करने का प्रस्ताव छ शे सब्टा की समापती से पूर पारिद करता तो वे अदिनियम बन जाता। वो क्या बन जाएगा? एक्ट बन जाएगा। और कभी कभी सरकारें क्या करती हैं, वो बाद बिवाद से बचने के लिए अध्यादेश जारी करवा देती हैं। बाद में उसको ज्यादा उस पर बहस ना हो ज्यादा हला गुला ना हो तो अध्यादेश के द्वारा क्या करते हैं उसको किसी कानून को पहले और्डिनेंस और फिर उसको उक्के करके फिर उसको क्या बना देंगे एक्ट बना देंगे एक्ट बना देंगे क्लियर हो गिया रा बिधान परिशत का सतर बैट गया तो कहां से गिनेंगे हम फिर बिधान सवा का सतर बैटा तो जिस दिन बाद वाले सदन का सतर बैटा ना वहां से गिनेंगे हम क्या बयालीज दिन माना एक महीने का अंतर है तब ऐसे थोड़े बोलेंगे कि बिधान परिश्ट एक महीने पहले बैठ गी तीस दिन तो ये हो गए और बारा दिन और रहे हैं वहां से नहीं बिधान परिश्ट जैसे आज बैठ गई और एक महीने बाद विधान सवा का सतर बैठा माना तो विधान सवा का सतर जिस दिन बैठा तब से गिना जाएगा या मैं बोल रहाँ कि आज विधान सवा का सतर बैठ गया एक महीने बाद विधान परिशे का सतर बैठा तो जो बाद वाला सत्र जो बैठा जिस सदन का वहां से 42 दिन किने जाते कलिर हो गया ठीक अब इसके बाद मुझे लगता है वित्य शक्तियां कितना हो गड़ा है ठीक वित्य शक्तियां फाइनिंशल पावर्स राज्य पाल की वित्य शक्तियां भई अब जैसे उत्राखंड में हम तो आपके जो हमारे क्या है वित्य मंतरी हैं वो कौन है अरे भाई हमारे राज्य में निर्मला सितारमन जी देश की वित्य मंतरी हैं हमारे वित्य मंतरी जो हैं प्रेम चंद्र अगरवाल जी हैं कौन है तो ऐसे करके याद करो अपने राज्जे के इसाब से याद करो कि राज्जेपाल प्रदेग वित्तिय वर्स के प्रारम में वित्मंत्री द्वारा वारसिक आएवे का नमानित विबरन अर्थाथ बजट वार्सिक वित्ती विविरन नाम है सम्मेदानी की नाम किसका बजट का विदान मंदल के समख्च रखवाता है आर्टिकल 202 अपने सभी क्याबिनेट मंद्रियों के नाम याद रखना ठीक है सारे क्याबिनेट मंद्री जितने भी है उनके नाम याद रखना अभी लंबी है सरकार ये वाली जो हमारी राज्य की है लोग सबा के चुना हो रहे हैं लेकिन राज्य की अभी चल रही है समझ में आया राज्य पाल की अनुमती से ही धन विदेक विदान सबा में पेश किया जाता है तथा उसकी सिपारिश पर ही विदान मंडल से पूरक अतिरिक्त और अधिक अनुदान की मांग की जाती है किसकी हाजी हाँ तो दोसो अगर आप मैंने बोला आपको क्या अतिरिक्त अनुदान दोसो दो के बास अगर आप जाएंगे तो भही अनुपूरक अतिरिक्त और अधिक अनुदान दोसो पाँच आर्टिकल दोसो पाँच है राज्ये का अतिरिक्त अनुपूरक अनुदान किसमे है आर्टिकल दोसो पाँच में राज्येपाल के अनुमती से ही धन विधेयक धन विदेयक की परिवाशा का है यहाँ पर अरे धन विदेयक देखो 110 में केंद्र के धन विदेयक की परिवाशा है राज्य के धन विदेयक की परिवाशा का है एक सो एक सो निन्यानवे एक सो निन्यानवे में है धन विदेग की परिपाशा है और धन विदेग के संबंद में जो विशेस परक्रिया वो एक सो ठाणवे में दी गई है किसमें दी गई है जैसे एक सो नौ में परक्रिया दे रखी न धन विदेग के संबंद में विशेस परक्रिया एक सो नौ में वैसे ही एक सो ठाणवे में धन विदेग के संबंद में विशेस परक्रिया राज्ये के दन विदेग के संबंद में सीधे लिखावा धन विद्यक विधान परिशद में प्रस्टापित नहीं किया जाएगा धन विद्यक विधान परिशद वाले राज्ये की विधान सभा द्वारा पारिद किया जाने के बाद विधान परिशद उसकी सिफारिश के लिए पारिशद किया जाएगा समझ में आया कि रपे आर्टिकल याद करें ठीक है जी तो मैंने कहा राज्यपाल की अनुमती से ही धन विधेक विधान सबा में फेश किया जाता है तथा उसके सिपारिश पर ही विधान मंडल में पूरक अतिरिक्त और अधिक अनुदान की मांग की जाती है राज्य सरकार की आकस्मिक निदी पर राज्यपाल का नियंत्रन रहता है किसी आकस्मिक खर्ज के लिए इस निदी से सरकार को धन दे सकता है फिर Contingency Fund of India Article 267 भारत की आकस्मिक निदी राज्य की आकस्मिक निदी राज्य की आकस्मिक निदी से धन कौन निकाल सकता है राज्यपाल क्योंकि नाम है आकस्मिक निदी बिदान सबा के सत्र का वेट नहीं कर सकते हैं कौन निकालेगा राज्यपाल हाँ राज्य की संचित निदी से धन निकालना है तो विधान मंडल निकालेगा कौन निकालेगा लेकिन राज्य की आकस्मिक निदी से आकस्मिक्ता आ गई आकस्मिक निदी से धन निकालना है तो राज्य फाल क्या कर सकता सरकार को धन दे सकता उसमसे निकाल कर समझ में आ गया लेकिन बाद में विधान मंडल को उसका उक्के करना पड़ेगा अनुमोदन करना पड़ेगा कि जो धन निकाला गया वो ठीक है समझ में आ गया और राज्य की संचित निदी से फिर वो जो गुल्लक खाली हो गया आकस्मिक निदी वाला खाली है कम हो गया है उसमें पैसा वापस करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा समझ में आया ठीक तो राज्य की आकस्मिक निदी पर राज्य पाल का नियंतरन रहता है राज्य पाल खास ध्यान दखना है राज्य की तेश की ऑक्रस्मेगणे दी जब मोetchलेंगा देश की आक्रस्मेग नेदी भारत की आक्रस्मेगणक नेदी गरोला राष्णेपत्जेपत्जा मोथ्ति बन्युक्ति आपने राज्युग निदी था लगार्थ में किसह अगर निकालना है यह देश की संचितनी भारत की संचितनी दन निकालना है तो बिनियोग विधेयक एप्रोप्रियेशन बिल समझ में आया और एप्रोप्रियेशन बिल का जो आर्टिकल है वो क्या है भाई हाजी 11 अरे भाई 114 देश के एप्रोपरेशन बिल का आर्टिकल है राज्य के एप्रोपरेशन बिल का आर्टिकल बताओ 204 को किसके साथ पढ़ना है 114 के साथ पढ़ना है समझ में आ रहा है उलज मत जाना मकड जाल नहीं बनाना है मदु मक्खी बनना है च्छते बनाने क्या बनाने कहां पर स्रमिक मक्खी रहेगी कहां पर प्रानी मक्खी रहेगी कहां पर कौन सा पॉइंट रहेगा इस तरह से मदु मक्खी का क्या बनो मदु मक्खी बनो क्या बनो I.S. में question पूछा एक बार मदुमक्षी का जो च्छता होता है उसमें जो प्रकोस्ट होते हैं प्रकोस्ट समझ रहे हैं मदुमक्षी जान देखा उसका आकार कैसा होता है answer hexagonal सोचो ना UPSC ने ऐसा question पूछा च्छते कई देखेते हैं कई पत्थर मारे थे तोड़े भी थे कभी ध्यान से नहीं देखा UPSC ने बोला कि विटा च्छते तोड़ने से नहीं बनते है इस देखना पड़ता है कि उसका आकार कैसा है समझ में आया बच्पन ना मूर्क थे हम लोग भी पता नहीं था कि क्या करना है क् चलो जी अगला इसके अतरिक्त विया राज्ये लोक सेवायोग का वारषिक राज्ये लोक सेवायोक का वार्षिक पर्तिवेदन और राज्ये की आयवया के संबंद में mortar शाक करना है उन्हें विदानमंडल के समख हरक्वाता है अब धियान रखना भै राज्य लोक्सेवायोग वारिशिक परतीवेदन वैंängtं, और वारिसिक परतीव्षित कराना परिशाएं यूजी जब आप परिशाएं दो गए तो उसमें लिखा होगा कि ये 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 लोग SDM बने लायक है ये DSP बने लायक है परतिविदन देगा उनको का देगा परतिविदन देगा वार्सिक परतिविदन मैंने इतनी भड़तियां करा दी है इतने लोगों को कर दी है तो देखा हो का आपने मान्य मुख्यमंत्री जी के मद्यम से क्या हो जो देश संबंधी लेखा होगा कैग आर्टिकल 148 से लेके 151 तक नियंतरक मालेखा परिक्षक जिसको वोगता है देश का एक ही होता है वो क्या करेगा कि देश की जो रिपोर्ट है वो किसको देगा राश्टेपती को राज्य संबंधी जो रिपोर्ट हो राज्यपाल को दे जाएगी तो उसको सत्ता रूड दल और विपक्ष दोनों पढ़ेंगे तो सत्ता रूड दल तो उतना ध्यान नहीं देगा लेकिन विपक्ष ध्यान देगा गोटाला कहां पर हुआ क्या हुआ क्योंकि जितने भी गोटाले होते हैं इस देश में सुने होंगे आपने टूजी स्पेक्टम गोटाला सांड गोटाला चारा गोटाला बहुत सारे गोटाले ऐसे ऐसे गोटाले जो अन्य देशों में अमने नहीं सुने पहला जो गोटाला हुआ था इस देश में सौफ़ेगा राज्यपल का रखवाएगा विधान मंदल के पठल पर रखाएगा विपक्ष पड़ेगा विपक्ष को पता चलेगा कि सत्ता में जो लोग बैठे वे थे उनके समय में राज्य यह गोटाला हो गया और बताओ बेबाकी से बोला करो डरो मत और कौन से गोटाले वे रज्यवे तो उनको कौन रखवाएगा तब पता चलेगा विए गड़बड होगी क्या हो गया चात्रवरती के नाम पर खा गए कुछ लोग सारा पैसा ठीक है चलो जी तो मालिखा परिक्षक के परती वे दिन परती वे दिन बोलते हैं रिपोर्ट को प्राप्त कर सकता है और विदान मंडल के समझ रखता है अब आगे हैं गवर्नर की नियाइक शक्तियां भई वहां पे तो एक विशेश शक्ति थी राश्टे पती की 143 पड़ा था हमने कि तो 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 इसा है नहीं यहां पर थोड़ा दूसरे कि श्यम्हादान की शक्ति देखते होंगे आप everyday आगा 26 जनवरी कुछ कहदी छोड़ दिये गए उनके अच्छे आचरण के कारण कौन छोड़ता है किसके कहने से छूटते हैं कि टीरी जील में इतने लोग थे उनमें से कुछ को अच्छे आचरण के कारण क्या कर दिया गया चोड़ दिया गया या दिरगुन जेल सुद्धो तो 72 के साथ पढ़ना है किसके साथ पढ़ना है 72 तो रास्टेपती की छमाजान की शक्ती है वो चार जो जानवर थे वो जो दिल्ली केस के क्या नाम था उनका निर्भया जो केस के ठीक है जो क्या थे हो जाहिल उन्होंने भी मांगी थी छमा रास्टेपती में छमा नहीं कि चारों को फासी भी लटका दिया गया बहुत देर में लटकाया गया अलंकी पर चलो लटका दिया गया लेकिन 161 भी जो है वो किया छमादान की शक्ती है वो किया राज्यपाल की शमादान तो बहुततर को पढ़ना आपने 161 के साथ राश्ट्यपदी की शमादान की शक्ती आ सर अठिकल 161 राझ्यपाल को अठिकल 161 के तहत उन विश्यों से संबन्दित किसी विजी के विरुद जिन पर राज्य की कारेपाली का शक्ति का विस्तार है किए गए किसी अपराद के लिए दोस्ते सिद्ध किये गए किसी व्यक्ति को दंड को छमा पार्डंस करने उसका प् पाइट्स करने या परिहार याने रिमिशन करने कि अत्वा दंडादेश के निलंबन या लगुकरन याने कम्यूट की शक्ति प्राप्ट इसको खास ध्यान देना यह मेंस में आपका छोटा कोशन बन सकता है क्या बन सकता है पचार सब्दों में बन सकता है इन शब्दों का प्रियोक करोगे तब चार में से चार नंबर मिलेंगे क्या मिलेंगे ऐसे मत लिख देना कि टीरी जेल से इतने कैदी छोड़ दिये जी यह चमादान की शक्ति है आपको इन शब्दों का प्रियोक करना पड़ेगा चमा प्रविलंबन विराम परिहार दंडादेश के निलं प्रविलंबन या लगुकरण इंग्लिश में लिख रहे होंगे तो पार्डन्स रिप्राइब्स रिस्पाइट्स रिमिशन और कम्यूट अगर यह शब्द दिखेंगे एक्जैमनर को तो नंबर देगा नहीं तो नहीं देगा समझ में आगे आप कैसे भी समझा लो तो सम् राष्टेपति की चमदान शकती में मैं बता चुका हूं वो वाला देख लिजिए उसको दुबारे रिवाइस करना आपकी समझ मां जाए रहे हैं तो तो राज्येपाल को राज्यस अच्छा यहां पर हम पड़ रहे हैं कि जिन मतलब किन विधियों के विरुद जिन पर र के लाज्ये की कारिपाली चेक है लगया नहीं है और नहीं संग सूची के विश्यों से संबंधित विदी के विरुद्ध कीए के अपराद या सेना नियायले द्वारा दिएगा किसी दंडा देश को च्हमा करने का अधिकार है कोड मार्शल अगर किसी का हो गया राज्यपाल छमा नहीं कर सकता कौन कर सकता राश्टेपती किसी को Capital Punishment मिल गया, मिर्तुदंड मिल गया किसी को तो उसको सिर्फ और सिर्फ एक ही विक्ति छमा कर सकता है वो है प्रतम नागरिक राश्टेपती राज्यपाल नहीं कर सकता क्लेर हो गया? ठीक है Article 72 के अंतरगत राश्टेपती को मिर्तुदंड साइथ संग सुची के विशियों से संबंदित सभी अपरातों तो सेना नहायले द्वारा दिये के दंडा देश के छमा आधिकादिकार दिया गया है राज्यपाल निर्वाचन आयोग की राए से अगला 103 के साथ पढ़ना है, 103 के साथ पढ़ना है, ठीक है, 103 में लिखावा कि कोई सांसद, क्या, निरहरता से ग्रस्त हो गया है या नहीं, इसका निर्णे कौन करेगा, आंसद राश्टेपती करेगा, ऐसे यहाँ पे लिखावा, कि कोई MLA या MLC, कोई MLA या MLC, कि किसी डिस्क्वालिफिकेशन या निरहरता से ग्रसित हो गया है, इसका निर्णे मतलब लुक जाओ, वहाँ पर कहा है, अगर कोई निर्णे कौन करेगा, राश्टेपती करेगा, यहाँ पर अगर डिस्क्वालिफिकेशन से संबंदित किसी MLA या MLC, Member of Less Lady Assembly या Member of Less Lady Council, विधायक या जो विधान परिशत का सदस्य है, उसकी निरहरता के संबंद में प्रस्वालिफिकेशन खड़ा हो जाए, उसका निर्णे राज्यपाल करेगा, लेकिन मैंने वहाँ पर आपको समझाया था, कि दल बदल के अधार पर कोई सांसद, क्या अयुग्य है या नहीं, इसका निर्णे लोकसभा में लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा में राज्यसभा का सभापती करता है, ऐसे ही यहाँ पर भी बोल रहो हमें, थोड़ा सा अलग, डिस्क्वालिफिकेशन दो तरह की होती है, ठीक है, यहाँ पर भी, कोई MLA ये MLC, कोई MLA या दल बदल के आधार पर, इसके दल बदल के आधार पर, डिस्क्वालिफाई है या नहीं, इसका निर्णे विदान सभा में विदान सभा का अध्यक्ष, और विदान परिशद में विदान परिशद का सभापती करेगा, यह समझ में आ गया, तो लेकिन एक सो बयान पर कहता है कि राज्यपाल निर्वाचन आयोग की राय लेगा, क्या लेगा, और यह कौन से निर्वाचन आयोग की राय लेगा, देश के निर्वाचन आयोग, 324 की राय लेगा, राज्य निर्वाचन आयोग की नहीं, किसकी, देश का जो निर्वाचन आयोग है, उस नेनितल है। वह पर जजज की नियुक्ति करनी है तो हमारे राजञपाल से पूसते हैं कौन राष्ट्टेपती किया करते हैंarf हमारा राजजपाल मों वो मतल स нужно Kao पार तीन ऎंगे हमज मैं ऑगिया राजजपाल जिला जजों की नियुक्ति और प्रुनत्ती प्रुनات्ती किसको बलते हैं, प्रुनत्ती किसको बोलते हैं। प्रुज्शन आदि उच्छ माए लेकर प्रामर्ष पर कॉन करता है। राज्यपाल करता है। कि अभी पढ़ेंगे । सबोर्णिनेट कोट जब आप पढ़ रहे होंगे वहां पढ़ेंगे जिला जज ठीक है पहले पीसेज जेद होगे जुडी शरीका पर पढ़ेंगे क्या बनोगे मुंसित मजिस्ट्रेट बोलते होंगे दीरे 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 परमोट होंगे आप परमोशन करते करते एक टाइम ऐ परमोट है और फिर हाई कोड से फिर राष्टा खुनागा सुप्रिम कोड़ है अगर जल्दी बुढ़े नहीं हो गए तो है पैसाट बासट साल तक हाई कोड बाकितीन साल सुप्रिम कोड़ इस ने लौ करो क्या करो अगर आपने देश का कानू नहीं पढ़ा तो कुछ नह पढ़ने से अच्छा है कि अपने देश का कानून पढ़ो Shakespeare ने क्या कहा वहां इंगलेंड में बैटके हो वहीं ठीक है ठीक है मैं विरोध नहीं कर रहा हूं Geoffrey Chaucer पढ़ो Shakespeare पढ़ो लेकिन अपने देश का करा आपने कानून पढ़ लिया तो अपने देश के बारे में क्या होती ही जानकारी है ठीक है चलीए अब है वैवे किये शक्तियां समय वैवे किये शक्तियां Discretionary powers of the President सम्मिदान के Article 1631 सम्मिदान के Article 1631 के अंतरगत राज्यपाल को कुछ वैवे के शक्तियां प्रदान की गई है जिसका प्रियोग वै मंत्री परिशत के प्रामर्ष के बिना वही विवेक से करना है तो मंत्री परिशत के प्रामर्ष के बिना कर सकता है दूसरे शब्दों में वह कुछ कारे मुख्य मंत्री की सला के बिना भी करता है जो उसकी वैवे के शक्तियों के इंतरगत आते हैं राज जेपाल की वैवे के शक्तियों को दो वर्गों में वाटा गिया है एक जो की सम्मिधान में इसपस्टिता उभबंदित हैं और दूसरी अपरत्यक्ष रूप से नहितव वैवे के शक्ति सम्मिधान में झो है वो तो साफ साफ आर्टिकल में दिखती हैं जैसे आर्टिकल 200 कहता है कि राज जेपाल राज विधान मंडल द्वारा पारिट किसी विद्धयक को स्वाव इवेक से आरक्षित कर सकता है किस से आरक्षित कर सकता है स्वाव इवेक से आरक्षित कर सकता है स्वाव इवेक से राज्येपाल विधान मंदल द्वारा पारित विधेयक को एक बार पुनर विचार के लिए भी वापस कर सकता आर्टिकल 200 में लिखावा है का लिखा स्वाव इवेग से 200 में लिखावा है आर्टिकल 356 के तहते राज्य में सम्मेधानिक तंत्र के विफल हो जाने पर राज्य में राष्ट्यपति साशन कि सिफारिस कर सकता है कौन में 356 में ठीक है लिखावा है 213 में लिखावा कि किसी अध्यादेश को राष्टेपती की अनुमती के लिए रख सकता है किसके लिए राष्टेपती की अनुमती के लिए रख सकता है तो ये तो होगे भई जो सम्मिधान में लिखित है आर्टिकल 200, आर्टिकल 356, आर्टिकल 213 और कौन से? 200, 356 और 213 लेकिन मैंने का कुछ राज्यपाल को अपरत्यक्ष वैवे किये शक्तियां भी प्रापते हैं जिसका प्रियोग परिस्तियों के अनुसार कर सकता है और ये भी बता दू कि राज्यपाल की वैवे किये शक्तियां क्या है? जबकि राज्यपाल का पद बढ़ा है राज्यपाल का पद राज्यों में है राज्य के एक्जेकेटिव हैड है वो देश के एक्जेकेटिव हैड है उनके पास उतनी वैवे के शक्तियां नहीं है जितनी राज्यपाल के पास है अब नमबर एक, मुख्यमंत्री की न्युक्ति के समय जब किसी भी दल या कटबंदन को इसपस्ट बहुमत प्राप्त ना हो या बहुमत प्राप्त दल या कटबंदन का कोई निश्यत निता ना हो तो राज्यपाल ऐसे इस्तिती में मुख्यमंत्री की नियुक्ति अपने विवेक से कर सकता है क्या कर सकता है भाई इसपस्ट भाउमत नहीं मिला बिखरावा मेंडिट मिल गया राज्य में माना राज्य में कभी इलेक्शन हुए और आपने क्या कर दिया दस कॉंग्रेस दस बीशेपी दस क्या यूकेडी दस सपा दस बस अपा दस ऐसे ऐसे करके दे दिया अब बिखरावा मेंडिट हो गया कौन बनाएगा सरकार और दस दस करके दिया सत्तर तो कुल सीटे हैं और सबने का जी मुख्यमंत्री कि हमें बनाओगे तो हम समढ़खन देंगे आपके कितने मुख्यमंत्री बन सकते हैं एक मुख्यमंत्री बन सकता है एक मुख्यमंत्री भी बन सकता है दो बन सकते हैं उत्तर प्रदेश की तरह जाज़ादा यही तो होगा तो बिख्रावा मेंडेटी यह निया इसमस्ट बहुमत प्रापत ना हो या बहुमत प्रापत दल गढ़बंद का कोई निश्थर निता ना हो कि बहुमत तो मिल गया पर कोई निश्थर निता नहीं है तो किसको बुलाएगा रच्जपाल वहाँ पर अपने विवेक का प्रियोग करेगा राज्यपाल ऐसे इस्तिती में मुख्य मंत्री की नियुक्ति अपने विवेक से करेगा उसको बुलेगा कि क्या दिखाओ फिर फ्लोर टेस्टिंग होगी क्या होगी बताओ कितने लोग हैं आपके साथ यदि राज्यपाल की राए में विदान सभा में सरकार का बहुमत समाप्त हो गिया है तो मुख्य मंत्री को त्याक पत्र देने या बहुमत साबित करने के लिए कह सकता है और यदि वह दोनों में से किसी बात के लिए तैयार ना हो तो राज्यपाल मंत्री परिशत को भंग कर सकता है विवेक का प्रियोग कर रहा है क्या कर रहा है वही पता चल गया राज्यपाल को कि विधान सवा में सरकार का बहुमत समाप्त हो किया है 36 सीटे हैं इनके पास राजयेपाल ने का क्या कहा framework घ्रीर सांवित करो बही बताओ और मुख्य मंंतरी जी माना यह कह रहा है कि हमारे पास है तो मंतरी परिशत को भंग कर सकता है मुख्य मंतरी बर्खास कर सकता है और ऐसे ही अविश्वास प्रस्ताओ पास हो गया विवक्ष लेके आता अविश्वास प्रस्ताओ फिर भी मंतरी परिशत त्याक पतर नहीं दे रही है मुख्य मंतरी त्याक पतर नहीं दे रहा है तो राज जेपाल क्या करेगा मंतरी परिशत को मंग कर देगा क्या कर देगा विवेक से अगला राज्यपाल कुछ विशेस परिस्तितियों यथा किसी मेत्वपूर मामले में सिग्र विचार के लिए मुख्यमंत्री के बहुमत में संदे होने पर स्वाविवेक से विदान सभा का दिवेशन बुला सकता है क्या कर सकता है विदान सभा का दिवेशन बुला सकता है राज्यपाल विशेस परिस्तितियों में विदान सभा भंग करने के संबंद में मुख्यमंत्री के परामर्ष को मानने से इंकार कर सकता है और उसके प्रामर्ष के बिना ही स्वाव इवेक से विधान सभा को भंग कर सकता है यह देखो यह important है राज्यपाल विशेस परिस्तितियों में विधान सभा भंग करने के संबंद में मुख्य मंत्री के प्रामर्ष को मानने से इंकार कर सकता है या उसके प्रामर्श के बिना ही स्वव विवेक से विधान सबा को भंग कर सकता है क्लिर हो गया राज़पाल स्वव विवेक से मुख्य मंतरी सहीद किसी भी मंतरी के बिरुद भरस्टाचार आदी आरोपों के आदार पर मुकदमा दायर करने की अनुमति दे सकता है क्या कर सकता है राज़पाल द्वारा अपने वेवेक शक्ति के अधीन किये गए किया गया विनिश्य अंतिम होता है अता उसके द्वारा किये किसी कारे की विदी माननेता को इस आदार पर प्रश्णकत नहीं किया जाएगा कि उसका कारे स्ववी विवेक अनुसार करना चाहिए था या नहीं साब साब लिखावा 163 दो में का लिखावा बाद में ये नहीं बोलेंगे कि उसने कारे स्ववी विवेक अनुसार करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था अंतिम है बस उसका क्या कारे जो विवेक से किया गया है 163 दो उसको बड़ी पावर देता है किसको राज्यपाल को इसको राश्टेपती जी को नहीं है ऐसी 163.2 जैसा आर्टिकल नहीं है राश्टेपती के लिए विशेस उत्तरदाईतो बता दू कि महरास्ट और गुजरात राज्य के राज्यपाल को विशेस उत्तरदाईतो यदि राश्टेपती ने ऐसा निर्देश दिया विधर्ब, मराठवाडा, सौरास्ट और कच्छ आदी के लिए विकास बूर्डों की स्तापना आर्टिकल 371.2 कल क्यों बोल रहा था मैं कि उत्राखंड में 371 उत्राखंड को 371 में ले आओ 371 में क्यों लाना चाहिए उत्राखंड को देख लो मैं बता देता हूँ 371 में माराश्ट गुजराथ पढ़ा था हमने वो 371 क्या देता माराश्ट गुजराथ के राज़े मतलब माराश्ट गुजराथ को उसमें विशेस उबंद जो दिया गया उसमें क्या है सुनलो भई इंपॉर्टेंट है इस बार कुशन बनेगा UPSC में सुनलो माराश्ट गुजराथ राज़ेपाल को विशेस उत्तरदाइत पो विशेस यदी राश्टेपती ने निर्देश दे दिया हो साथ में ये भी बोलना पड़ेगा तो देखो विधर्ब, माराश्ट में पड़ेगा विधर्ब, मराठ वाड़ा, सौराश्ट और कच्छ ये बड़े सेंसिटिव जिले हैं भाई कच्छ सुना है आपने, रन अफ कच्छ जंगली गदों का अब बेरन ने भी है किड्नी फेलियर हो जाता कही बार ड्यूटी देनी होती है बड़ा कठिन क्या होता है कीचड में जच चलना पड़ता है बहुत गर्मी है ठीक है, नमकी नमक, हवा में भी नमक और गमीन में भी नमक समझ में आरहा है ठीक तो वहाँ पर विधर्ब मराठवाडा सौरास्ट और कच आधी के लिए विकास बोर्डों की स्थापना कर सकता है कौन वहां का गवर्नर कहां का महरास्ट और गुजरात का महरास्ट और गुजरात का नागालेंड 371 कौमें पढ़ा था हमने नागालेंड का राज्यपाल का विशेस अब क्या है यह मैं जब 371 पढ़ा रहा हूंगा ना वहां डिटेल से बताऊंगा कि उत्राखंड को 371 में क्यों आना चाहिए ठीक है मणीपूर के राज्यपाल का विशेस उत्तरदाई तो मणीपूर के पाड़ी छित्रों से निर्वाचित होने वाली समीती का उचित कारे करन सुनिश्चित करने के लिए होता है 371 गौ में पढ़ते हैं हम यह सिक्किम 374 सिक्किम के राज्यपाल को विशेस उत्तरदाई तो शांती के लिए तो जनता की उन्नत्ति और साम्मेपूर्ण विवस्ता के लिए किस के लिए में विशेस उत्तर दाए सांती के लिए जनता की उन्नत्ति वह साम्मेपूर्ण विवस्ता करने के लिए रुणजल प्रदेश 371 जार्यपाल कैसरे राज्यपाहल को विधी और विवस्ता संबद में विशेश उत्तरदाईट है बड़े sensitive प्रदेश सुना है ना आप में जंगल ही जंगल है हमें ये भी नहीं पता कि अभी तो चीन क्या करता है बार बार अपनी बॉर्डर नेफा समझ में आया मतलब वहां अगर मिमान दुरुगटना करस्त हो जाता है तो पता ही मलवाई नहीं मिलता हो उसका ऐसे गने जंगल है त तरदाई तो उपरोग ये मैंने बता दिया कि यहां पर राज्येपाल मंतरी परिश्ट की सला को मानने के लिए बात दे नहीं होता है 371 पर खास तैयारी कीजिए इस बार UPSC में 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 प्रशन बनेगा प्री में भी कोशन बनेगा किस पर 371 371 का खा गा गा लद्दाक का जो मामला है वहां से परिश्ट बनना ही बनना है किलेर हो गया तो ये मैंने आपको बता दिया क्या राज्येपाल का शक्तिया राज्येपाल की शक्तिया अब मैं अगला बताँगा राज्ये मंतरी परिश्ट अगले लेक्चर